हलवा तो सबको पसंद होता है, क्या आपने कभी मूंग दाल का हलवा खाया है? इसीलिए आज मैं आपके साथ मूंग दाल के हलवे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। सर्दियों में मूंग दाल का हलवा नहीं बनाया तो क्या बनाया? पार्टियों में तो आपने ये हलवा बहुत खाया होगा। आज आप घर पर ये हलवा ट्राई कीजिए, बहुत इजी और क्विक तरीके से। एक कटोरी मूंग की दाल ले लीजिए, मैंने एक कटोरी से थोड़ा कम ही लिया है। उसके बाद आप उसको अच्छे से वॉश कर कर कुकर में डालकर उसमें जितनी आपने दाल ली है उसका तीन गुना दूध ले लीजिए, तीन कटोरी दूध ले लीजिए और कुटी हुई हरी इलायची डाल दीजिए और एक चम्मच देसी घी डाल दीजिए। फिर उसको आप तीन से चार सीटी लगा लीजिए। तीन से चार सीटी लगाने के बाद अच्छे से दाल गल जाएगी। फिर उसको साइड में रख दीजिए। अब एक कढ़ाई में देसी घी डालकर ये Dry fruits को मैंने लंबे लंबे कट कर लिया है, उसको पहले हल्का फ्राई करके निकाल लीजिए। देख लीजिए आपका ये दाल की सीटी खुल गई होगी, तो दाल को आप ये मैशर से हल्का मैश कर लीजिए। उसी कढ़ाई में एक कटोरी और आप देसी घी डाल दीजिए। जिस कटोरी से हम लोग ने दाल नापा था उसी कटोरी से एक कटोरी देसी घी डाल दीजिए। उसमें दो चम्मच बेसन और दो चम्मच सूजी डालकर भून लीजिए। दो मिनट भूनने के बाद अब आप इसमें ये मैश की हुई दाल डाल दीजिए। दाल डालने के बाद आप इसको भूनिए अच्छे से। ये दाल भूनने में आपको कम से कम 20 से 25 मिनट लग जाएगा। पहले आप जब इसमें दाल डालेंगे तो थोड़ी झाग झाग लगेगा, उसके बाद आप जब भूनेंगे धीरे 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 कलर इसका चेंज होता जाएगा। मैंने अपने चैनल पर और भी हलवे की रेसिपी शेयर की है, जैसे गाजर के हलवे की और Kada Prasad की और विंटर स्पेशल रेसिपी भी शेयर की है। अगर आपने नहीं देखी है तो जाके मेरे शॉर्ट्स वीडियो में आप देख सकते हैं। दाल भूनते भूनते देखिए कम से कम 20 से 25 मिनट हो गया है। अब ये जो हमने ड्राई फ्रूट फ्राई किए थे वो डाल देंगे और एक कटोरी चीनी डाल देंगे। आप जितना मीठा खाना चाहे उसके अकॉर्डिंग आप उसमें शक्कर डाल सकते हैं। कितना बढ़िया देखिए घी छोड़ दिया और कढ़ाई को ये हलवा पूरा छोड़ दिया है। बढ़िया से इतना बढ़िया भून गया है, कलर अच्छा आ गया है। और इसमें इस हलवे में कुछ मावा वावा तो पड़ता नहीं है, मतलब खोआ हुआ तो पड़ता नहीं है, इसलिए हम इसमें मलाई डालेंगे। हेल्दी हलवा रेडी है, घर का हेल्दी और स्वादिष्ट हलवा रेडी है। अपने कमेंट मेरे साथ शेयर कीजिएगा आपको ये हलवा कैसा लगा। इस हलवे को बनाने में मैंने काफ़ी मेहनत की है। लाइक कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। Bye guys.